हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर 72 जो कि Class 9 के लिए है। विषय आपका हिंदी है और चैप्टर हमारा मेरे संग की औरतें कंटिन्यू करेंगे, जिसकी डेट है 19 January 2022। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। प्यारे बच्चों, इन कार्यपत्रक के माध्यम से अब तक आपकी पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग वन के पाठों पर चर्चा की जा रही थी। आइए आज के पाठ्यपुस्तक में हम कृतिका के पाठ मेरे संग की औरतों पर औरतों पर चर्चा करते हैं, जिसकी लेखिका है मृदुला गर्ग। खैर, इस तरह मेरी माँ की शादी ऐसे पढ़े लिखे होनहार लड़के से हुई जिसे आज़ादी से आंदोलन के हिस्से लेने में अपराध में आईसीएस के इम्तिहान में बैठने से रोक दिया गया था और जिसकी जब जेब में पुश्तैनी पैसा धेला एक नहीं था। माँ बेचारी अपनी माँ और गांधी जी के सिद्धांतों के चक्कर में सादा जीवन जीने और ऊँचे ख्याल रखने पर मजबूर हुई। उन हाल उनका ये था कि खादी की साड़ी उन्हें इतनी भारी लगती थी कि कमर चनका खा जाती थी। रात रात भर जागकर वह उनसे पहनने का अभ्यास करती, जिससे दिन में शर्मिंदगी ना उठानी पड़े। वह कुछ ऐसी नाजुक थी, उन्हें देखकर उनकी सास यानी मेरी दादी ने कहा था, हमारी बहू तो ऐसी है कि धोई पोछी और छीके पर टांग दी। गम गमीनत यही थी कि किसी ने उन्हें छीक छीके से उतारने की पेशकश नहीं की। क्यों नहीं की? उसकी दो वजह थी। पहले यही कि हिंदुस्तान के तमाम बाशिंदों की तरह उनके ससुराल वाले भी साहब के साहबों से खासे अभिभूत थे और मेरे नाना पक्के साहेब माने जाते थे। बस जात से वह हिंदुस्तानी थे, बाकी चेहरे मोहरे रंग ढंग पढ़ाई लिखाई से सब में अंग्रेज़ थे। मज़े की बात यह थी कि हमारे देश में आज़ादी की जंग लड़ने वाले अंग्रेज़ के सबसे बड़े प्रशंसक थे। गांधी, नेहरू हो या मेरे पिताजी के घर वाले, भले लड़का आज़ादी की लड़ाई लड़ते, जेब खाली और शोहरत सिर करता, दबदबा करके साहिबी ससुर का ही था। एक आन बान शान वाले साहिब ने उनके सिर से आ, सिर फिरे लड़के को अपनी नाजुक जान लड़की सौंपी, उसे रोमांचक क्या कोई परिकथा होगी। नानी की सनक सनक भरी आखिरी ख्वाहिश और नाना की रजामंदी वह रोमांचक उपकथाएँ थी जो कहानी के तिलिस्म को और गाढ़ा बना चुकी थी। दूसरी वजह माँ को अपनी शख्सियत थी, उनमें खूबसूरती, नज़ाकत और गैर दुनियादारी के ईमान साथ ईमानदारी और निष्पक्षता कुछ इस तरह घुली मिली थी कि वह परिजात से कम जादुई नहीं मालूम पड़ती थी। उनमें ठोस काम करवाने की और कोई सोच भी नहीं सकता था। हाँ, हर ठोस और हवाई काम के लिए उनकी ज़बानी राय ज़रूर मांगी जाती थी और पत्थर की लकीर तरह निभाई भी जाती थी। तो ये आगे आपको बता रखा है चैप्टर में कि आ, जो उनकी लेखक की जो माँ है, वो भी ज़्यादा ये नहीं था कि वो बहुत अच्छे से जीवन जिया उन्होंने उन्होंने भी एकदम सादा सा जीवन जिया, गांधी जी के उपदेशों पे चलती रही, खादी साड़ी पहनती थी और उनका जीवन भी अच्छा नहीं बीता इतना। यही आपको बताया था। आशा है कि आपने इस गद्यांश को पढ़ा होगा, समझा होगा। इस गद्यांश पर आधारित कुछ प्रश्न और क्वेश्चन लिखते हैं। आई सी एस के इम्तिहान में बैठने से रोक दिया गया। वाक्य में आई सी एस का अर्थ क्या है? तो आई सी एस का इसमें अर्थ हो जाएगा आपका इंडियन सिविल सर्विसेज। तो इसमें आपका ग ऑप्शन करेक्ट है। लेखिका ने किन को अंग्रेजी का प्रशंसक माना है? गांधी नेहरू को भी माना है, उन्होंने अपने पिता के घर वालों को भी माना है, आज़ादी की जंग लड़ने वालों को भी माना है। तो यानी उपरोक्त सभी आप कर लेंगे। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन, लेखिका के अनुसार आज़ादी की जंग लड़ने वालों की सबसे मज़े की बात क्या थी? तो आप लिखेंगे, लेखिका के अनुसार आज़ादी की जंग लड़ने वालों में सबसे मज़ेदार बात यह रही थी कि देश में आज़ादी की जंग लड़ने वाले ही अंग्रेज़ों के सबसे बड़े प्रशंसक थे। चौथा प्रश्न है, लेखिका की माँ की क्या विशेषता है? लिखिए। तो लेखिका की माँ दुबली पतली, नाजुक, सुंदर और स्वतंत्र विचारों की महिला थी। लेखिका की माँ गोपनीय बातों को प्रकट न करना, सत्यवादी, ईमानदारी, आज़ादी के प्रति जुनून वाली महिला थी। पांचवा प्रश्न है, सॉरी, लेखिका ने अपने नाना को अंग्रेज के किस रूप में कहा था? तो लेखिका कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय ने से जब लेखिका के नाना डिग्री लेकर लौटे थे तो वह विलायती रीति रिवाज के साथ ज़िंदगी बसर करने लगे। उनके खान पान और रहन सहन का ढंग लेखिका ने अपने नाना को अंग्रेज कहा था। अब एक गतिविधि है, आईसीएस परीक्षा के संदर्भ में जानकारी प्राप्त करें और इस पर एक अनुच्छेद लिखें। तो आपको आईसीएस के बारे में लिखना है कि ये कब कंडक्ट करा जाता है, ये तो ये हमारे भारत की सबसे बड़ी पोस्ट होती है, तो आप अपना इसे बना के लिखेंगे। तो ये थी आपकी आज की वर्कशीट। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching you, bye bye guys.